Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों ये kinesiology and biomechanics से रिलेटेड प्रैक्टिस है एंड जैसा कि आपका एग्जाम 18 अगस्त को है Uttrakhand LT GREAD का, और यह केवल उत्तराखंड के लिए ही नहीं है, otherwise all physical education competition exam के लिए है। सभी लोग इसे प्रैक्टिस करें। और जैसे ही 18 अगस्त को समाप्त होता है, मैं MPVARG2 and UPTGT UPLTGREAD के लिए क्लासेस डेली बेसिस पे लाऊंगी। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। जैसा कि अब आपके पास दो तीन दिन का बस टाइम है, तो जो भी आ, मेरे से बन पड़ा है, पड़ रहा है मैं अवश्य इसे पूरा करूंगी। ओलंपिक का मैंने डिटेल में वीडियो बना दिया है दोस्तों, पेरिस ओलंपिक 2024, उसे ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि Uttrakhand LT GREAD में तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आएगा 2024 से, बट आने वाले सभी एग्जाम्स में पूछा जरूर जाएगा। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है कि फ्लेक्शन का क्या अर्थ है। दोस्तों फ्लेक्शन मतलब होता है मोड़ना। जैसे आप डंबल अभ्यास कर रहे हैं तो ऊपर की तरफ ला रहे हैं, या आप अपने फोरआर्म फ्लेक्शन कर रहे हैं, तो फ्लेक्शन मतलब मोड़ना होता है, यानी कि दो हड्डियों के बीच का कोण जो है इसमें कम होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू है कि एक्सटेंशन का क्या अर्थ है। दोस्तों एक्सटेंशन का मतलब होता है फैलाना, यानी कि दो हड्डियों के बीच का कोण बढ़ जाता है और शरीर के अंग का एनाटोमाइड पोजीशन में वापस आ जाना। क्वेश्चन नंबर थ्री है एडक्शन का क्या अर्थ है। जैसे कि आप एबडक्शन करते हैं तो अपने हाथ को बगल में कंधे के लेवल में उठाते हैं, उसे एबडक्शन कहते हैं, बट वापस पुनः अपने शरीर की तरफ आ जाना उसको एडक्शन कहते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख, शरीर का कोई अंग एबडक्शन मोमेंट्स के बाद शरीर के पास आ जाना, यानी कि एनाटॉमिकल पोजीशन में आना। क्वेश्चन नंबर फोर है, अगर किसी मोमेंट में हाइपर लगा हो तो उसे अधिक दूर जाना कहते हैं। यहाँ पे राइट है दोस्तों, जब किसी मोमेंट्स में हाइपर लगा हो, जैसे आप एबडक्शन में मोमेंट्स में आप अपने कंधे के लेवल में बगल में उठाते हैं, बट आप कंधे के लेवल से ऊपर एकदम सीधे सर के सिर के ऊपर तक उठाते हैं सीधे हाथ, तो वो हाइपर एक्सटेंशन हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, एलिवेशन का अर्थ शरीर के अंग को हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना है। तो दोस्तों एलिवेशन का अर्थ होता है, जैसे कि आपने आर आई सी ई पद्धति देखा होगा प्राथमिक उपचार में, फर्स्ट एड में, तो आर से मतलब होता है रेस्ट, आई से मतलब आइस यानी बर्फ लगाना, सी से कंप्रेजन यानी दबाना, ई से एलिवेशन यानी कि शरीर के अंग को हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। यहाँ पे राइट ये बात सही कहा गया है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कि डिप्रेजन एलिवेशन का उल्टा मूवमेंट करना होता है, तो बात सही है। डिप्रेजन जो एलिवेशन का मतलब होता है उठाना, यानी कि शोल्डर ज्वाइंट कंधों को ऊपर ऊपर की तरफ उठाना, या जैसे जेवलिन थ्रो में एलिवेशन क्या होगा, 45 डिग्री कोण बनाकर हम फेंकेंगे तो ज़्यादा दूर तक जाएगा। उसी का जस्ट उल्टा होता है डिप्रेजन, यानी नीचे लाना, यानी कंधे को वापस नीचे की ओर लाना, ठीक है। तो यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि प्रोनेशन का अर्थ शरीर के किसी भाग को लिटाकर उसके ऊपर के भाग को नीचे की ओर ले जाना, जैसे पेट के बल लेटना, हथेली जमीन सतह की ओर होना, इसे हम क्या कहेंगे। जैसा कि आप सही टिक लगा दिए होंगे तो यह सही है दोस्तों, इसे हम प्रोनेशन कहते हैं, ठीक है। प्रोनेशन में हम क्या करते हैं, पेट के बल लेटते हैं और हमारी जो हथेलियां होती हैं वो ज़मीन की तरफ फेस होती है, जबकि सुपाइनेशन में जस्ट उल्टा होता है, हम पीठ की तरफ लेटते हैं सुपाइनेशन में, हथेलियां जो है आसमान की ओर फेस करती हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है कि सुपाइनेशन शरीर के किसी भाग को लिटाकर उसके ऊपर के भाग को ऊपर की ओर ले जाना, जैसा कि पीठ के बल लेटना और हथेली आसमान की ओर फेस करेगा, तो उसे हम क्या कहेंगे, सुपाइनेशन कहेंगे। तो ये भी राइट है आपका। क्वेश्चन नंबर नाइन है, किसी कार्य के वक्त मुख्य रूप से संकुचित होने वाली मांसपेशी को किस नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों किसी कार्य के वक्त जो मुख्य रूप से संकुचित होती है उस मांसपेशी को हम कहते हैं प्राइम मूवर या एगोनिस्ट, प्राइम मूवर या एगोनिस्ट। यदि हम मांसपेशी कंट्रैक्ट हो रहा है संकुचन के समय, जो मांसपेशी मुख्य रूप से भूमिका निभा रही है तो उसे हम कहते हैं प्राइम मूवर या एगोनिस्ट, और उसमें जो सहायता कर रही है उसे हम असिस्टेंस मूवर कहेंगे, और उसके विपरीत जो प्रति विपरीत गति जो कर रही है उसे हम एगोनिस्ट एंटागोनिस्ट यानी कि प्रतिस्पर्धी कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप एल्बो फ्लेक्शन कर रहे हैं, अपने हाथों को मोड़ रहे हैं, तो उसको मोड़ने में मेन भूमिका अदा कर रहा है हमारा बाइसेप्स मसल्स। तो यहाँ पे जो बाइसेप्स मसल्स हुआ वो आपका एगोनिस्ट यानी प्राइम मूवर मसल्स हुआ, जबकि उसमें सहायता कौन कर रहा है, असिस्टेंस मूवर का आपका ब्रांचियोलिस। एंड उसके विपरीत भूमिका कौन अदा कर रहा है, उसके विपरीत भूमिका अदा कर रहा है आपका ट्राइसेप्स मसल्स, यानी ट्राइसेप्स क्या होगा, अब एंटागोनिस्ट हो जाएगा, मूवर के विपरीत भूमिका अदा कर रहा है।
तो इस कंडीशन में बाह को मोड़ने में, हाथ को मोड़ने की पोजीशन में मुख्य भूमिका प्राइम मूवर कौन हो जाएगा, एगोनिस्ट आपका बाइसेप्स मसल्स, और उसकी विपरीत भूमिका अदा कर रहा है एगोनि एंटागोनिस्ट, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा आपका ट्राइसेप्स मसल। लेकिन जब हम हाथ को फैलाते हैं, एक्सटेंशन करते हैं, तो उस समय मुख्य भूमिका अदा कर रहा है फैलाने में ट्राइसेप्स मसल। तो यहाँ पे फैलाने में ट्राइसेप्स मसल्स एगोनिस्ट का काम करेगा, उसके विपरीत काम कर रहा है बाइसेप्स, तो बाइसेप्स यहाँ पे एंटागोनिस्ट का काम करेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, मांसपेशी के किसी कार्य के दौरान उस संकुचन को क्या कहते हैं जिसमें मांसपेशी न घटती है और न बढ़ती है और तनाव बना रहता है? तो इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? इसे कहते हैं आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज। तो आइसोमेट्रिक में क्या होता है? आइसो मतलब सेम, मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई, प्रत्यक्ष इसमें कोई गति नहीं होता, कार्य होता हुआ दिखाई नहीं देता, मांसपेशियों की लंबाई सेम होती है, नो चेंज, कोई परिवर्तन नहीं होता, स्थिर अवस्था में होता है। जैसे दीवार को धक्का मारना, वेट लिफ्टिंग, इसको लगातार करने से शरीर का तापमान में वृद्धि होता है। अगर प्रतिदिन किया जाए तो पेशियों की आकृति और आकार में भी परिवर्तन हो जाता है। जैसे कि जो हमारा स्ट्रेंथ यानी शक्ति को डेवलप करने की तीन विधियां हैं, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। जैसा कि आइसोमेट्रिक की जो खोज हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में हेटिंगर और मूलर ने किया था, एंड आइसोटोनिक की खोज ली डोने ने उन्नीस सौ चौवन में किया था। आइसोटोनिक का मतलब होता है, आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, यानी सेम तनाव, पेशी की लंबाई छोटी बड़ी होती रहती है, प्रत्यक्ष गतियां दिखाई देती है, शक्ति प्राप्त करने की सर्वोत्तम विधि है। और ये दो प्रकार का होता है, कंसेंट्रिक, इसेंट्रिक। कंसेंट्रिक या यदि लंबाई कम होती है तो उसे कंसेंट्रिक, और लंबाई ज़्यादा होती है तो उसे हम कहते हैं इसेंट्रिक। और इसमें आइसोटोनिक कंट्रक्शन के अंतर्गत कैलिस्थेनिक व्यायाम, एक ही स्थान पर दौड़ना, भार प्रशिक्षण यानी weight training, medicine ball throw के साथ व्यायाम या उपकरणों और बिना उपकरणों दोनों के साथ किया जाता है। तीसरा होता है आइसोकाइनेटिक। आइसो मतलब सेम, काइनेटिक मतलब गति, यानी सेम गति होता है, जिसको खोजा था उन्नीस सौ अड़सठ में जेम्स पेराइन ने। यह अक्सर मशीनों की सहायता से किया जाता है, जैसे पानी वाले खेलों जैसे कि रोइंग, नाव खेलना, तैरना आदि। इसमें विस्फोटक शक्ति व शक्ति सहनशीलता दोनों प्रकार का विकास होता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि kinesiology का तात्पर्य किस विज्ञान से है? तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, ये ग्रीक भाषा के दो शब्द काइनेसिस एंड लोगोस से बना है। काइनेसिस का मतलब होता है गति और लोगोस का मतलब अध्ययन, यानी कि गति का विज्ञान, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर बारह है कि मांसपेशी के किसी कार्य के दौरान मांसपेशी घटती है मगर बढ़ती नहीं और एक तनाव बना रहता है तो उसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों तनाव बना रहे, मांसपेशी घटती है या तो बढ़ती है तो उसे हम क्या कहते हैं? आइसोटोनिक कंट्रक्शन। यहाँ पे इसेंट्रिक कंसेंट्रिक दिया रहता है तो यहाँ पे कंसेंट्रिक यानी होता है क्योंकि इसमें मांसपेशी की लंबाई घट रही है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि जब कोई मांसपेशी संकुचित होती है तो उसकी विपरीत दिशा की मांसपेशी प्रकुंचित होती है तो उसे किस नाम से जाना जाता है? तो अभी जस्ट मैं बताई हूँ, जब कोई मांसपेशी संकुचित होती है तो जो मुख्य भूमिका अदा करती है उसे हम एगोनिस्ट कहते हैं, लेकिन जो उसके विपरीत दिशा में मांसपेशी प्रकुंचित होती है तो उसे हम एंटागोनिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? एंटागोनिस्ट कहते हैं। यहाँ पे एंटागोनिस्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है यहाँ पे कि एबडक्शन का क्या अर्थ है? दोस्तों एबडक्शन का क्या अर्थ है? शरीर का कोई अंग बाहर की ओर जाना या उसके एनाटॉमिकल पोजीशन से दूर हट जाना। तो ये बात राइट है। तो यहाँ पे यहाँ पे क्या होता है? तो कोण इसमें बढ़ता है। क्या होता है इसमें? इसमें कोण जो है वह बढ़ता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क राइट होगा। आगे चलते हैं biomechanics के कुछ क्वेश्चंस। तो यहाँ पे biomechanics के क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर वन है कि न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि न्यूटन जो है महान दार्शनिक और गणितज्ञ इंग्लैंड के थे और इन्होंने अब प्रसिद्ध पुस्तक लिखा प्रिंसिपिया, और इसी गति के तीन नियमों का प्रकाशन सोलह सौ सत्तासी में प्रिंसिपिया पुस्तक में न्यूटन ने किया। इनके, इन्होंने तीन नियम दिया। पहला नियम को हम जड़त्व का नियम या जड़ता का नियम या अकर्मण्यता का नियम या गैलीलियो का नियम ला या लॉ ऑफ इनर्शिया आदि नामों से जानते हैं। जिसमें मतलब होता है यदि कोई वस्तु विरामावस्था में है तो विरामावस्था में ही रहेगी, गति अवस्था में है तो गति अवस्था में ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। इसमें दो बल कार्य करते हैं, एक विराम का घनत्व जड़त्व, एक गति का जड़त्व।
इसमें एग्जाम्पल है नाव खेना, स्प्रिंट दौड़ों को स्टार्ट करना, रोमन रिंग का प्रारंभ, हैमर थ्रो का प्रारंभ, कुश्ती के विरोधी को ऊपर उठाना। दूसरा नियम इनका है संवेग का नियम, जिसे हम वेग परिवर्तन की दर को हम त्वरण कहते हैं। संवेग का नियम, त्वरण का नियम, law of motion, law of acceleration, law of momentum, बल के प्रतिफल का नियम, परिणामी बल का नियम आदि नामों से जाना जाता है न्यूटन के दूसरे नियम को। एंड तीसरे नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, action law of action reaction, law of counter force, law of reciprocal action आदि नामों से जाना जाता है। और यहाँ पे किसी वस्तु पर जितना बल लगाया जाता है उतना ही बल वस्तु भी हम पर लगाती है। पहले बल को क्रिया, दूसरे बल को प्रतिक्रिया कहते हैं। यानी प्रत्येक क्रिया की हमेशा बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है। तृतीय प्रकार के नियम, गति के नियम का एग्जाम्पल है तैराक द्वारा पानी में आगे बढ़ना, वॉकिंग यानी पैदल चाल, बंदूक चलने पर पीछे की ओर जाना, गेंदों का ड्रिबलिंग करना, बॉल को दीवार पर रोक फेंकना, ऊंची कूद में खिलाड़ी द्वारा नया सतह की जगह ठोस सतह का चयन करना, ये सभी चीज़ें होता है। तो जैसे कि न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं, तो जड़त्व का नियम। क्वेश्चन नंबर टू है न्यूटन के दूसरे नियम को क्या कहते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, त्वरण का नियम। सभी नामों को याद रखिएगा। न्यूटन के तीसरे नियम को क्या कहते हैं, तो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। न्यूटन के तीनों नियमों के डिटेल में जानना है तो आप kinesiology biomechanics के Playlist में जाइए और न्यूटन के सारे नियमों को जरूर देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर है हैमर थ्रो में हैमर घुमाते समय कौन सा फोर्स लगता है। तो दोस्तों दो बल कार्य करते हैं, एक सेंट्रीपिटल यानी कि केंद्र की ओर जिसे हम अभिकेंद्रीय बल कहते हैं, एक सेंट्रीफ्यूगल यानी कि बाहर की ओर जिसे हम अपकेंद्रीय बल कहते हैं। तो जब हम किसी चीज़ को घुमाते हैं तो उस टाइम पर जो फोर्स लगता है तो वो केंद्र की ओर लगता है, अभिकेंद्रीय बल। किसी चीज़ को हम जब फेंकते हैं तो वो बाहर की ओर फोर्स लगता है, यानी कि सेंट्रीपीट सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यानी अपकेंद्रीय बल। तो यहाँ पे हैमर थ्रो में हैमर को घुमाते समय कौन सा फोर्स लगेगा, तो केंद्र की ओर बल लगेगा, तो जिसे हम कहेंगे अभिकेंद्रीय बल या सेंट्रीपिटल फोर्स। और जब छोड़ेंगे तो छोड़ते वक्त अपकेंद्रीय बल यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि हैमर थ्रो में हैमर को छोड़ते वक्त कौन सा फोर्स लगता है, तो दोस्तों छोड़ते वक्त ज़्यादा कौन सा बल लगेगा, तो अपकेंद्रीय यानी कि बाहर की तरफ, जिसे हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है biomechanics के कि centripetal and centrifugal force Newton के कौन से नियम में आते हैं। दोस्तों जितना हम किसी वस्तु पर बल लगाएंगे वस्तु भी हम पर उतना ही बल लगाएगी, तो सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है न्यूटन के तीसरे नियम के अंतर्गत आ जाएंगे।
क्वेश्चन नंबर सेवन है यहाँ पे biomechanics से कि सेंट्रीपीटल तथा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स में आपस में क्या संबंध होता है। तभी जस्ट मैं बताई हूँ कि जो न्यूटन का जो तीसरा नियम होता है ये सेंट्रीपीटल सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के अंतर्गत आता है और प्रत्येक क्रिया की हमेशा बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सेंट्रीपीटल तथा सेंट्रीपिटल फोर्स जो आपस में क्या संबंध है, तो दोनों बराबर होते हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है biomechanics का कि जड़त्व के अध्ययन से क्या तात्पर्य है। तो दोस्तों जड़त्व का मतलब ही होता है जड़त्व के अध्ययन में कि यदि कोई वस्तु विरामावस्था में है तो विरामावस्था में रहेगी और गति अवस्था में है तो गति अवस्था में ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क, कि किसी भी चीज़ का आराम व गति का अध्ययन। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि इंटरनल फोर्स आंतरिक बल किसे कहते हैं। तो internal force and external force होता है। इंटरनल फोर्स जो होता है वो मांसपेशियों द्वारा लगाए गए बल को कहते हैं और जो एक्सटर्नल यानी बाह्य बल होता है वो हवा का प्रतिरोध, गुरुत्वाकर्षण बल, घर्षण बल आदि होते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है कि एक्सटर्नल फोर्स किसे कहते हैं। दोस्तों हवा का प्रतिरोध, गुरुत्वाकर्षण बल एंड घरत, हवा का प्रतिरोध एंड यहाँ पे क्या राइट हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा हवा का प्रतिरोध, गुरुत्वाकर्षण बल, तो क ख दोनों यहाँ पे राइट हो जाएगा। एक्सटर्नल फोर्स, जैसे हम किसी बाल को फेंकते हैं कुछ देर बाद जाके वो रुक जाता है, क्यों? हवा का प्रतिरोध लगता है, उस पर घर्षण बल लगता है, गुरुत्वाकर्षण बल लगता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, एक खिलाड़ी जब किसी बॉल को कैच लेता है तो बॉल का हाथों में संपर्क आने के बाद वो हाथों को जमीन, हाथों को नीचे की ओर तरफ खींचता है। यहाँ पे न्यूटन का कौन सा नियम लगता है दोस्तों? तो यहाँ पे संवेग यानी कि द्वितीय नियम लग रहा है, ठीक है, न्यूटन का यहाँ पे द्वितीय नियम लग रहा है, क्योंकि बल लगाकर किसी वस्तु को यानी कि जब असंतुलित बल किसी वस्तु पर लगाया जाता है तो उसे हम संवेग कहते हैं। यानी कि एक किसी वस्तु के एक निश्चित दिशा में संवेग परिवर्तन की दर का उस वस्तु पर लगाए गए बल के प्रतिबल का अनुपात त्वरण कहलाता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, स्पीड किसे कहते हैं? स्पीड यानी चाल बराबर होता है दूरी बट्टा समय। चाल बराबर क्या होता है दोस्तों? दूरी बट्टा समय। चाल बराबर दूरी बट्टा समय। एंड क्वेश्चन नंबर तेरह है, अगर कोई वस्तु एस वन स्पीड से जाती है तथा एस टू स्पीड से आती है तो उसकी औसत चाल क्या होगी? तो उसकी औसत चाल होगी टू गुणे कोष्टक में एस वन गुणे S two upon S one plus S two.
क्वेश्चन नंबर चौदह है कि मांसपेशी की इकाई क्या है? दोस्तों मांसपेशी की मापक इकाई जो होती है वो माइक्रोन होती है, याद रखिएगा। एंड क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, फोर्स की इकाई क्या है, यानी कि बल की इकाई क्या है? तो दोस्तों बल की जो इकाई है वो न्यूटन है, और लेकिन आपको याद रखना है कि बल का मात्रक जो है वो इकाई सी जी एस, एम के एस और एफ पी एस तीनों पद्धति में पूछ सकता है। तो सी जी एस पद्धति में सी जी एस का फुल फॉर्म होता है सेमी ग्राम सेकेंड। सी जी एस पद्धति में बल का मात्रक होता है डाइन। दूसरा होता है एम के एस पद्धति। एम के एस का फुल फॉर्म होता है मीटर किलोग्राम सेकेंड। एम के एस पद्धति में बल का मात्रक होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। तीसरा होता है एफ पी एस पद्धति में बल का मात्रक। एफ पी एस का मतलब होता है फुट पाउंड सेकेंड और एफ पी एस पद्धति में बल का मात्रक होता है पाउंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पीड की इकाई क्या है? तो दोस्तों स्पीड की इकाई जो है मीटर प्रति सेकेंड या किलोमीटर पर आवर है, याद रखिएगा। अगर सेकेंड के साथ देगा तो मीटर प्रति सेकेंड होगा, अगर आवर यानी घंटा के साथ देगा तो किलोमीटर पर आवर होगा। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा। और किलोमीटर प्रति सेकेंड देगा तो वो आपका किलोमीटर प्रति सेकेंड मोमेंटम की आपका किलोमीटर प्रति सेकेंड जो है किसका हो जाएगा, वेलोसिटी का हो जाएगा। तो यहाँ पे UPTGT 2021 में पूछा हुआ था कि किलोमीटर प्रति सेकेंड आप किलोमीटर पर आवर, तो यहाँ पे किलोमीटर पर आवर आपका राइट आंसर होगा। स्पीड की इकाई में दो चीज़ें होगी, सेकेंड के साथ मीटर और आवर के साथ किलोमीटर, तो मीटर प्रति सेकेंड या किलोमीटर पर आवर आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि एक्सीलरेशन की इकाई क्या है? एक्सीलरेशन यानी त्वरण की इकाई होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। क्या होता है? मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर अठारह है, अभिकेंद्रक बल का सूत्र क्या होता है? अभिकेंद्रक यानी कि सेंट्रीपीटल फोर्स, केंद्र की ओर जो लगता है उसे अभिकेंद्रक बल कहते हैं, जो बाहर की तरफ लगता है उसे हम अपकेंद्रक बल यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। अभिकेंद्रक बल जो केंद्र की तरफ लगता है उसे हम सेंट्रीपीटल या अभिकेंद्रक बल कहते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा, अभिकेंद्रक बल का सूत्र होता है M V M V square upon R. Question number उन्नीस है कि वर्क की इकाई क्या है? तो दोस्तों वर्क की इकाई जूल होता है। क्या होता है? जूल। और एनर्जी की भी इकाई होता है। तो क्वेश्चन नंबर बीस है कि एनर्जी की इकाई क्या होता है? तो एनर्जी की इकाई भी जूल होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, पावर यानी शक्ति की इकाई क्या होता है? तो अक्सर इसे हम वाट में मापते हैं, इतना वाट उतना वाट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, फोर्स के बराबर क्या होता है? तो बल का सूत्र क्या होता है दोस्तों? द्रव्यमान गुणे त्वरण यानी कि मास गुणे एक्सेलरेशन। ऑप्शन नंबर क राइट हो जाएगा, द्रव्यमान गुणे त्वरण।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, मोमेंटम के बराबर क्या होता है? मोमेंटम यानी संवेग के बराबर क्या होता है? तो इसका आ, सूत्र क्या हो जाएगा? किलोमीटर प्रति सेकेंड। क्या हो जाएगा? किलोमीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा तो आपका एक्सेलरेशन का हो जाएगा सूत्र, जबकि किलोमीटर प्रति सेकेंड रहेगा तो मोमेंटम का सूत्र होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि one upon two M V square किसे कहते हैं? तो one upon two M V square किसका सूत्र है? तो काइनेटिक एनर्जी का। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, एक्सीलरेशन बराबर होता है। एक्सीलरेशन यानी त्वरण का सूत्र होता है अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग अपान समय अंतराल। ठीक है, तो अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग बटे समय अंतराल, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, वर्क के बराबर क्या होता है? कार्य के बराबर क्या होता है? तो दोस्तों कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन। कार्य बराबर क्या होता है? बल गुणे विस्थापन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर होता है? तो काइनेटिक एनर्जी जो है वह काइनेटिक एनर्जी होता है one upon two M V square. Question number अट्ठाईस है, रेडियन बराबर क्या होता है? रेडियन बराबर क्या है? तो एक रेडियन बराबर संतावन दशमलव तीन डिग्री होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, तीन सौ साठ डिग्री पर कितने रेडियन होंगे? तो तीन सौ साठ डिग्री में कितने रेडियन होंगे इसको आप निकाल लीजिएगा। इसका राइट आंसर है टू रे, टू पाई। क्या है? Two pi. क्वेश्चन नंबर तीस है, किलोमीटर प्रति सेकेंड किसका इकाई है? तो दोस्तों किलोमीटर पर आवर या मीटर प्रति सेकेंड रहेगा तो आपका स्पीड की इकाई होगा, जबकि किलोमीटर प्रति सेकेंड रहेगा, आवर के साथ रहेगा तो किलोमीटर प्रति आवर रहेगा तो स्पीड की इकाई, किलोमीटर प्रति सेकेंड रहेगा तो आपका वेलोसिटी की इकाई होगा, वेलोसिटी यानी वेग। ठीक है, तो जो स्पीड होता है, चाल होता है, किसी भी दिशा में होता है, एक निश्चित दिशा में नहीं होता। वेलोसिटी यानी वेग जो होता है एक निश्चित दिशा में गति होती है। तो ये था आज की सेशन में किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स से क्वेश्चंस, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी से होगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।